हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Yes bank के बारे में। Yes bank अगर आप यहाँ पर देखते हो तो पिछला वीक काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड रहा है। इसमें आपको अप्स एंड डाउन्स तो देखने को मिले ही मिले हैं, साथ के साथ मेजर अपडेट्स भी निकल कर आई हैं। अब उन्हीं अपडेट्स पर जो आगे की प्रोसीडिंग्स की बात है वो यहाँ पर निकल कर आ रही हैं और वो मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। क्या सच में Yes bank जो है वो अब विदेशी बैंक बनने जा रहा है? क्या सच में जो फॉरेन बैंक्स है वो अब Yes bank को यानी कि अब एक्वायर कर लेंगे या फिर नहीं? सारी चीज़ों पर चर्चा होने वाली है। वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए सो that आपको सारी चीज़ अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो, Yes bank पच्चीस रुपये बावन पैसे पर क्लोजिंग हुई थी, लगभग तीन परसेंट की गिरावट थी। पिछला वीक जो रहा है वो काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स वाला रहा, लेकिन फिर भी ओवरऑल अगर आप देखते हो तो एक पॉजिटिव क्लोजिंग आपको वीकली देखने को मिली। जो क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आने के बाद टारगेट बताए गए थे उन्नीस रुपये, बीस रुपये, सोलह रुपये, तेरह रुपये, वो कहीं भी यहाँ पर अचीव होते हुए नज़र नहीं आए। और जो बाकी लोगों की तरफ से टारगेट बताए गए थे, जो ओवरऑल चीज़ों को एनालिसिस करने के बाद लेवल्स निकल कर आए थे, यानी कि सत्ताईस रुपये, उनतीस रुपये, बत्तीस रुपये, इस डायरेक्शन में तो शेयर जाते हुए पूरी तरीके से नज़र आया भी है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि पिछला वीक जो है वो काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल रहा था, तो इसमें आपको जो अप्स एंड डाउन से देखने को मिले थे। देखो यहाँ पर पॉजिटिव था तो दो दिन नेगेटिव, फिर दो दिन पॉजिटिव, फिर एक दिन नेगेटिव, फिर दो दिन पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, फिर पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, यानी कि काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स जो हैं वो स्टॉक में आपको देखने को मिल रहे हैं। एक स्टेबिलिटी तभी तक आएगी जब इसमें जो ओवरऑल रिटेल इन्वेस्टर्स हैं या तो फिर उस अकॉर्डिंग इन्वेस्टमेंट करें कि हाँ मैंने इन्वेस्टमेंट कर दिया है, अब मुझे आ, इतने साल तक या इतने टाइम तक इसमें कुछ भी ज़्यादा छेड़खानी नहीं करनी है। या फिर अगर आप देखते हो तो कुछ जो प्रमोटर्स हैं जो इसमें स्टेक बेच लें, जो ख़रीदारी कर लें, क्योंकि ऑलरेडी जो स्टेक बेचने की बात हो रही है उससे भी वॉलेटिलिटी शेयर में बढ़ती हुई नज़र आ रही है। जैसे कि सबसे पहले ही मैंने आपके सामने रिपोर्ट रख दी है जिसमें बात करी गई है Yes bank पर कब्जा करना चाहते हैं विदेशी बैंक, आ, क्या आरबीआई दे सकता है इसकी इजाज़त। देखो यहाँ पर जो हेडलाइंस तो ऐसी कैची ही बनाई जाती है ताकि आप रिपोर्ट पे क्लिक कर पाओ या कुछ ऐसे ही होता है, और ऐसे ही यूट्यूब पे भी थंबनेल्स इसीलिए बनाए जाते हैं ताकि आप उसमें एंटर कर पाओ। बेसिकली क्या है कि यहाँ पर जो इक्यावन परसेंट की हिस्सेदारी है वो बेचने की बात हो रही है, जिसमें से जो एसबीआई है उसके पास लगभग चौबीस परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी, I think चौबीस की ही है।
तो अब इसमें क्या होता है कि एक प्राइवेट बैंक के अंदर जो दूसरा बैंक है वो पंद्रह परसेंट से ज़्यादा की हिस्सेदारी नहीं रख सकता। तो एक तो ये ऑप्शन है कि ये जो चौबीस परसेंट है इसको घटाकर एस बी आई पंद्रह परसेंट पर ले आए और अपना जो नौ परसेंट के आसपास का स्टेक है वो बेच दे। एक ऑप्शन ये है कि पूरा चौबीस का चौबीस परसेंट यहाँ पर बेच दे। तीसरा ऑप्शन क्या निकल के आता है कि जो बाकी के जो रिमेनिंग बैंक्स है उनकी भी होल्डिंग्स मिला ली जाए, जो कि फिर छत्तीस परसेंट के आसपास पहुंच जा रही है, वो भी अपना स्टेक बेचे। तो जो लगभग प्रमोटर्स जो टोटल बात हो रही है वो या तो छत्तीस परसेंट के आसपास हो, लेकिन अब क्या बात चल रही है वो मैं आगे बताता हूँ। जो विदेशी निवेशक हैं, जिसमें अभी बात हुई है अबू धाबी बैंक की और एक जापान की बैंक की, अब वो क्या कर रहे हैं कि वो पंद्रह परसेंट और तैंतीस परसेंट के स्टेक में इंटरेस्टेड बिल्कुल भी नहीं है। वो किस चीज़ में इंटरेस्टेड है? वो है कि हमें यहाँ पर इसकी इक्यावन परसेंट की होल्डिंग मिलनी चाहिए, फिफ्टी वन परसेंट की होल्डिंग मिलनी चाहिए। अब बहुत सारे लोग तो अपने आप ही समझ गए होंगे कि ये इक्यावन परसेंट ही क्यों। अगर जिन लोगों को नहीं समझ में आया उनको मैं बता देता हूँ। जो भी प्रमोटर्स हैं, जैसे मान के चलते हैं, अगर उनकी होल्डिंग पचास परसेंट से थोड़ी सी भी ज़्यादा है तो फिर उनके पास जो है होल्डिंग राइट मिल जाता है, ठीक है। यानी कि अब वो अपने अकॉर्डिंग फिर कंपनी को चला सकते हैं, जो कंट्रोलिंग स्टेक बोलते हैं, जिसको कंट्रोलिंग स्टेक कितना बोला जाएगा, इक्यावन परसेंट के आसपास का, ठीक है। तो वो इसमें ख़रीदारी करना चाहते हैं। अब हाल ही में अगर आप देखते हो तो यहाँ पर कुछ इंटरेस्टेड भी नज़र आए। आप रिपोर्ट्स भी पढ़ते जाना, मैं बस आपको अपनी तरफ से जो चीज़ें मुझे पता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो हाल ही में अभी यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको दो कंपनी के नाम तो बताए, और भी लोग इंटरेस्टेड नज़र आए Yes bank में, लेकिन बात हुई कि उन्होंने भी बोला कि हमें इसमें इक्यावन परसेंट का कंट्रोलिंग स्टेक चाहिए। अब अगर इक्यावन परसेंट का स्टेक मिल गया तो Yes bank, अगर जैसे अबू धाबी बैंक ने इक्यावन परसेंट का स्टेक खरीद लिया तो Yes bank क्या हो जाएगी, अबू धाबी बैंक बन जाएगी। अगर जापान की बैंक ने खरीद लिया तो फिर वो प्रमोटर जापानी हो जाएंगे, तो एक टाइम पे आकर कंपनी भी जापान की कंपनी ही कंसीडर कर ली जाएगी। अब इस चीज़ पर जो आरबीआई है वो बिल्कुल भी रेडी नहीं है। उन्होंने ऑलरेडी यहाँ पर जो इंटरेस्ट शो कर रही थी कंपनीज, उनमें अगर आप यहाँ पर देखते हो तो उनको बोला है कि आप अपने नॉर्म्स को रिव्यू करें, ठीक है। जो आपने इसमें कंट्रोलिंग स्टेक की बात करी है, जो आपने टर्म्स का अपने रखे हैं, उसको एक बार आप दोबारा से देखो, क्योंकि इस चीज़ पर अग्री होना इस टाइम पर बिल्कुल भी एक सही चीज़ Yes bank के लिए नहीं होगी, क्योंकि जो बैंक पिछले दो तीन साल से स्ट्रगल कर रही थी, आज के टाइम पर आके थोड़ा बहुत ट्रैक पर है, तो अगर उसमें एकदम से बिल्कुल प्रमोटर्स चेंज कर दिए जाएंगे तो फिर बैंक के लिए हो सकता है दिक्कत, और स्पेशली शेयर होल्डर्स के लिए।
तो यहाँ पर आरबीआई की तरफ से मना कर दिया गया है कि अभी हम इसमें इक्यावन परसेंट की स्टेक नहीं बेच सकते। एक सलाह भी दी है आरबीआई ने एसबीआई बैंक जैसी बैंक्स को कि आप एकदम से अपना स्टेक पूरा ना बेचें, धीरे धीरे करके छोटा छोटा स्टेक बेच सकते हैं, सो that जितना आप स्टेक बेचोगे उसके लिए ऐसा नहीं होगा कि कोई बड़ा ही बल्क इन्वेस्टमेंट ही रिक्वायरमेंट होगा, वो ओपन मार्केट में भी आप इसमें बाइंग हो पाएगी। तो वो भी यहाँ पर बोल दिया गया है। नियम मैंने आपको पहले ही बता दिए, नियम मैंने आपको यहाँ पर बता दिए। बैंकिंग नियमों के मुताबिक किसी विदेशी बैंक की हंड्रेड फीसदी हिस्सेदारी वाली सब्सिडरी ही किसी प्राइवेट बैंक में स्टेक ले सकती है। यही वजह है कि विदेशी बैंक अपनी सब्सिडरी बनाते हैं ताकि लोकल बैंकों की तरह उनके ब्रांचेस काम कर सकें। तो ये जो है वो आपको मैंने जो अभी मैंने इंडियन नियम्स बताए थे वो भी है, और ये फॉरेन यानी कि जो विदेशी बैंक्स होती हैं वो कैसे बाइंग कर सकती हैं तो वो यहाँ पर बताई। विदेशी हिस्सेदारी बैंकों में चौहत्तर फीसदी से ज़्यादा नहीं हो सकती, लेकिन ये हिस्सेदारी किसी एक बैंक की नहीं बल्कि कुल बैंकों की टोटल हिस्सेदारी मिलकर होती है। किसी एक बैंक में विदेशी निवेशक की हिस्सेदारी किसी भी सूरत में पंद्रह परसेंट से ज़्यादा नहीं हो सकती, ठीक है। तो ये सारे नियम हैं जो कि आप अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि आप अगर आपने Yes Bank में इन्वेस्टमेंट किया है तो फिर ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है आज के टाइम पे, क्योंकि आपको बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें बताएंगे कि ये है कि वो है, लेकिन मेन जो चीज़ है वो आपके लिए यही है। अब रिपोर्ट्स क्या है? रिपोर्ट्स हैं कि Yes Bank में स्टेट बैंक की चौबीस परसेंट की हिस्सेदारी बिकने जा रही है। इसके अलावा एक्सिस, कोटक, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी के पास जो है सेवन पॉइंट फोर परसेंट की हिस्सेदारी वो भी बिक सकती है। अब देखो, जैसे ही मैंने आपको पूरी तरीके से सारी चीज़ें समझा दी कि अभी तक क्या हुआ है, हिस्सेदारी बिकने की बात इनकी सीईओ की तरफ से भी बोल दी गई है, ठीक है। तो अब इस चीज़ पर तो ऐसा नहीं है कि बिलीव नहीं किया जा सकता, अब तो टोटली बिलीव करना ही पड़ेगा। स्टेक बिकेगा ही बिकेगा, लेकिन ये बात अभी तय करना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है कि ये कब तक होगा, और साथ के साथ फिर अगर आप यहाँ पर देखोगे तो कौन इसमें ख़रीदारी करेगा। अभी तक आरबीआई की तरफ से जो मैंने चीज़ें निकल के आई बता दी। बाकी फ़िलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में अगर आपको चीज़ें अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा, सो that ऐसी कंटेंट मैं आपके लिए लाता रहूँ। और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।